आपके पास POCO C65 है या POCO का कोई सा भी फोन है तो यहां पे आप फोन में fingerprint कैसे add-on कर सकते हैं कैसे उसकी problem को कैसे fix कर सकते हैं यह remove कर सकते हैं तो इसके लिए आप सैटिंग पे जाएंगे इस ट्रैप से option आएगा scroll कर लेंगे पासवर्ड और सिक्यूर्टी के option पे आपको जाना है और यहां पे fingerprint unlock का option क्लिक कर लेंगे अगर आपने फोन में कोई भी lock set कर रखा है तो पहले अपने फोन का lock enter करेंगे screen lock next कर देंगे तो यहां पे fingerprint add-on करने का option आ जाएगा तो यहां पे आप side में scan कर लेंगे आपका fingerprint जहा तो फिंगर को यह से गुमा गुमा के आपको add-on करना है ताकि यह सई से scan कर लें जिस भी position पे आप इसको touch करते हैं और यहां पे face lock data add करना तो कर लेंगे otherwise cancel कर देंगे done कर देंगे fingerprint one आपको show कर जाएगा तो आप इस पर जब select करेंगे न तो आप इसको rename भी कर सकते हैं अपने confirmation के लिए जैसे कि आपको पहचान रहे कि हाँ मेरी fingerprint add है और इसके बाद check mark पे click करेंगे remove करेंगे तो यहां से delete हो जाएगा fingerprint check mark पे click कर लेंगे save करने के बाद देख मेरा नाम लिखा हुआ आचुका है add करेंगे तो दूसरी finger यहां पर add fingerprint पे जाके आप कर सकते हैं और इसके बाद यहां पर आपको touch वाले option पे select करके रखना है ताकि आप हलका सभी touch करें तो fingerprint unlock हो जाए और lock screen के लिए इसको हमेशा on रखेंगे और privacy password के लिए इसको use करना चा बाद यहां पर कुछ नहीं करना है बैक कर लेना है अब यहां पर हम fingerprint test करते हैं देख सकते हैं हलका सटच करने से ही आपका जो phone है वह खुल जा रहा है ठीक है अब क्या हो कि अगर दूसरा एक option आता है मतलब लोगों को problem आते है कि fingerprint lock लगा हुआ है लेकिन काम नहीं कर रहा ह तो आप पहले fingerprint की setting को open कर लेंगे और यहां पर जो भी fingerprint से add है न तो उसको पहले आप check out कर लेंगे कि आपकी fingerprint है या नहीं है तो सबसे best तरीका क्या होता है कि आप उसको rename कर दो अपनी fingerprint को यहां से मैंने अपना नाम लिखा हुआ है और check mark कर देंगे और अगर यहां पर rename कर रखा आपने तो भी आपको नहीं पता चल पा रहा है किसका है fingerprint तो remove fingerprint पर click करके पहले आप इसको remove कर लेंगे डिलेट कर देंगे fingerprint 123 जितने भी fingerprint add है उसके बाद आप नए तरीके से add on कर लेंगे तो आपका fingerprint काम करेगा ठीक है और अगर हलका touch करने पर काम नहीं कर रहा है तो तो यहां पर आप देखेंगे कि fingerprint आपका step से show करेगा तो आप यहां पर on कर देंगे app lock और privacy password वगरा के लिए आप इसको use कर सकते हैं तब आपका proper तरीके से काम करना start कर देगा fingerprint और अब यहां पर remove करना है कई लोगों को तो यहां पर remove fingerprint ok तो देख सकते हैं delete हो गया fingerprint चले मि ते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमशकार